हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ parwal ki sabji। Parwal ki sabji आप बहुत तरीके से बनाते होंगे, सूखी parwal ki sabji, आलू parwal ki sabji, लेकिन आज मैं जो parwal ki sabji लेके आई हूँ बहुत ही डिफरेंट है, यूनिक है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। आप इसे रोटी, दाल, चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो फिर चलिए बनाते हैं। Parwal ki sabji बनाने के लिए सबसे पहले हमें परवल लेना है। हमारे यहाँ इसे पटल कहा जाता है, आपके यहाँ इसे क्या कहा जाता है मुझे कमेंट करके बताएँ। तो बड़े साइज़ का परवल लेना है या छोटे साइज़ का? आज मैं यहाँ पे छोटे साइज़ का ली हूँ। यदि आपके पास छोटे साइज़ वाली परवल नहीं है तो आप बड़े साइज़ का भी ले सकते हैं। अब इसे हमें छीलना है, तो किस तरह से छीलना है? सबसे पहले क्या करेंगे, एक पीस परवल लेंगे और परवल का ऊपर का पोर्शन इस तरह से कट करेंगे दोनों साइड का, और चाकू से बस इस तरह से जो पतला लेयर ग्रीन का होता है ना, ग्रीन कलर का, बस इस तरह से हल्के हल्के हाथ से निकाल देना है। बस चाकू आप चलाते जाएंगे आसानी से निकल जाएगा। ऐसा ना करें कि पीलर से पूरा छील दें तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है। बस इसी तरह से सारे परवल को हमें छील लेना है। अब हमने सभी परवल को छील लिया और इसे अच्छी तरह से धो भी लिया है। अब इसे कट करना है, तो किस तरह से कट करेंगे? सिर्फ ऊपर से हमें इस तरह से चीरा लगाना है बस। छोटा परवल लेने से क्या होता है, इसमें बीज बिल्कुल भी नहीं होता है और बड़े साइज़ का परवल में बीज होता है जो मुंह में आता है कट कट करता है, वो काफ़ी कम पसंद आता है। इसीलिए मैं आज यहाँ पे छोटे साइज़ वाली परवल ली हूँ। अब देखिए इस तरह से सारे परवल को कट कर लेना है। अभी सब्जी पूरा कट के रेडी हो गया, तो चलते हैं फिर अब इसे बनाने की ओर। सब्जी बनाने के लिए क्या करना है, अब एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे। अब तेल को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तो ये सरसों तेल है, तो सरसों तेल में जो धांस होता है वो पूरा ख़त्म हो जाएगा। जो एक फ्लेवर खुशबू रहती है ना, वो पूरी अच्छी तरह से ख़त्म हो जाएगी। लेकिन सरसों के तेल में सब्ज़ी का टेस्ट अच्छा आता है। यदि आपके पास सरसों तेल नहीं है तो जो तेल आप खाते हैं वही तेल ले लें। अब इसमें डाल देना है आधा चम्मच जीरा, और जीरा को कुछ सेकंड के लिए क्रैकल होने के लिए छोड़ देंगे। अब ये जीरा क्रैकल हो गया। अब इसमें हमने जो परवल को कट करके रखा है अब उसे डाल देंगे। डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप ये खड़े साबुत परवल बनाएंगे तो इसमें तेल काफ़ी कम लगता है। अब इसमें डाल देना है अपने स्वाद के अनुसार नमक। नमक डालने से परवल जल्दी गलता है। और साथ में ही डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, और नमक हल्दी डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करके इसे कवर करके पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे कि पाँच से सात मिनट में ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। और एक बार कवर हटा लेते हैं। हटा के एक बार मिक्स अच्छे से कर लेंगे कि नीचे से चिपके नहीं परवल।
आप देख सकते हैं गलने के बाद पूरी अच्छी तरह से थोड़ा थोड़ा सॉफ्ट हो गया है। एक बार फिर से कवर करके पाँच मिनट लिए छोड़ देते हैं कि अच्छी तरह से गल जाए। अब इस परवल को हमें अच्छी तरह से भूनना है। भूनेंगे, जैसे आप भूनेंगे वैसे ही एकदम पूरा सिकुड़ जाएगा। सिकुड़ने के बाद कलर भी चेंज हो जाएगा। आप देख सकते हैं हल्का हल्का इसमें ब्राउन कलर आ गया है और सिकुड़ भी गया है। तो दो मिनट के लिए और भूनेंगे। अभी परवल अच्छी तरह से भुन चुका है। भुनने के बाद आप देख सकते हैं कलर चेंज हो गया है। अक्सर एक तरह का सब्ज़ी खा के यदि बोर हो गए हैं तो आप इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करें। थोड़ा सा डिफरेंट है और डिफरेंट के साथ साथ टेस्टी भी है। बस अब इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। ऊपर ऊपर से निकालेंगे और तेल कढ़ाई में ही छोड़ देंगे। बस इस तरह से सारे परवल को हमें निकाल लेना है। अब इसी तेल में बाकी का सब्ज़ी भी हम बना के रेडी कर लेंगे। तेल डालने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले इसमें मसाला डालेंगे और मसाला डाल के भूनेंगे। तो आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, साथ में आधा चम्मच किचन किंग मसाला और आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। लाल मिर्ची पाउडर तीखा आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब मसाले को अच्छी तरह से भूनेंगे कि जले नहीं, बस हल्का सा कच्चापन ख़त्म हो, बस उतना ही भूनना है। अभी देखिए अच्छी तरह से मसाला भून गया है। अब इसमें क्या करना है, दो टमाटर को मिक्सी के जार में पीस के उसका प्यूरी लेना है। यदि आप प्याज खाना पसंद करते हैं तो आप प्याज भी पहले डाल सकते हैं। प्याज जब भुन जाएगा तब उसमें मसाला डालें। आज मैं यहाँ पे सब्ज़ी बिना प्याज का बना रही हूँ। अब इस टमाटर और मसाले को तब तक भुनेंगे जब तक इसे हल्का हल्का तेल नहीं रिलीज़ होने लगता है। अभी मसाला हल्का हल्का भून गया, अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच अदरक और मिर्ची का पेस्ट। आप चाहें तो बारीक में कट करके भी डाल सकते हैं। साथ में ही डाल देंगे नमक। नमक सिर्फ टमाटर इतना ही डालना है क्योंकि हमने परवल में पहले से नमक डाल दिया है। अब बस अब अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और मिक्स करके फिर दो मिनट के लिए भूनेंगे। अब पूरी अच्छी तरह से टमाटर भून गया। टमाटर भूनने के बाद आप देख सकते हैं तेल हल्का हल्का रिलीज़ होने लगा है। बस अब हमें क्या करना है, जो हमने परवल को भून के रखा है उस परवल को डाल देंगे। एकदम हलवा स्टाइल ये सब्ज़ी बन के रेडी होता है और एकदम इजी है। घर के ही सामान से आप एकदम चटपटा स्पाइसी मसालेदार सब्ज़ी बना के रेडी कर सकते हैं। बस अब इस तरह से मिक्स करेंगे। सिर्फ मिक्स करना है, परवल को भूनना नहीं है क्योंकि परवल पहले से भुना हुआ है। अब मसाला पूरी अच्छी तरह से परवल के ऊपर कोट हो गया। अब इसमें आधा कप पानी डालेंगे। यदि आप ज़्यादा ग्रेवी खाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा पानी डालें और पानी डाल के अच्छी तरह से मिक्स करके कवर कर देंगे दो मिनट के लिए। दो मिनट में पूरा अच्छी तरह से परवल के अंदर सारा मसाला चला जाएगा। दो मिनट हो गया, कवर हटा लेते हैं। आप देख सकते हैं कलर बहुत ही अच्छी तरह से आ गया है सब्जी में। एक बार मिक्स कर लेते हैं और गैस का फ्लेम ऑफ करके अब इसमें गरम मसाला डालेंगे। अब ये सब्ज़ी बन के रेडी हो गया। अब इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर। मेरे घर का पिसा हुआ गरम मसाला पाउडर है इसलिए मैं थोड़ा सा कम डाल रही हूँ। साथ में थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। वाह, क्या मज़ेदार सब्ज़ी का कलर आया है।
अभी परवल का चटपटा मसालेदार सब्जी बन के रेडी हो गया। आपने देखा ही होगा कि मैंने कितना कम तेल का यूज़ किया है, उसके बाद भी ये सब्जी इतना ज़्यादा अच्छा देखने में लग रहा है और टेस्टी भी। आप इसे रोटी, पराठा, दाल, चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस परवल की सब्ज़ी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। यदि आज की ये recipe अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।